Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आज हमारा टॉपिक है, यहाँ पर हम स्टार्ट कर रहे हैं, हमारे टॉपिक का नाम है प्रोबेबिलिटी। तो यहाँ पर हम प्रोबेबिलिटी के छोटे से छोटे से लेके थोड़े से हैवी कंसेप्ट को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं और आपको एक्सप्लेन करेंगे कि प्रोबेबिलिटी हम कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए, प्रोबेबिलिटी जो हमारे पास इनिशिएट आती है क्लास नाइन से आती है, उसके बाद क्लास टेन में आती है, फिर क्लास 11 में आती है, फिर क्लास हमारे पास 12 में आती है। चार प्रकार की प्रोबेबिलिटी हैं। क्लास नाइन्थ में केवल आपके पास प्रोबेबिलिटी का इंट्रोडक्शन आता है कि इवेंट क्या होती है, सैंपल स्पेस क्या होता है। देन इसके बाद क्लास टेंथ में हमारे पास पहली प्रोबेबिलिटी आती है जिसमें हम प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला डेवलप करते हैं। तो देखिए क्या होता है प्रोबेबिलिटी में, कुछ चीज़ों को हम क्या मानते हैं, ए। ए क्या होती है प्रोबेबिलिटी में, इवेंट बोलते हैं। ओके, इवेंट। ओके, सो अगर मैं लिखूंगा पी ए तो ये क्या है, ए है इवेंट का हैपनिंग। क्या है इवेंट का हैपनिंग। हैपनिंग को हिंदी में बोलेंगे इवेंट का होना, किसी इवेंट का होना। तो अगर आप बात करते हैं ए की, इट मींस कोई इवेंट हो रही है या होने वाली है, उसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है। So what is P A, and P A means probability of happening of event A. Event A, event को हिंदी में घटना बोलते हैं। मान लो कोई घटना है, उसके होने की probability, this is called P A. तो क्लास टेंथ का फॉर्मूला क्या था, किसी घटना के होने की probability is equal to number of cases उस घटना के फेवर में upon total cases. So what is N A? N A मतलब केसेस, और you can say number of cases in favour of A, in favour of A, and N S means total cases. अब यहां पे एक नई चीज आ गई है एस। एस का मतलब होता है सैंपल स्पेस। एस का मतलब क्या होता है, सैंपल स्पेस। अब ये सैंपल स्पेस क्या है? सैंपल स्पेस का मतलब किसी एक्सपेरिमेंट के टोटल आउटकम्स का सेट, टोटल आउटकम्स का सेट। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि अगर आपके पास में कोई, आपके पास में मान लीजिए कोई एक्सपेरिमेंट आप कर रहे हैं, जैसे toss of two coin, coin. अगर आप टॉस ऑफ टू कॉइन कर रहे हैं तो यहां पर सैंपल स्पेस क्या बनेगा, sample space equal to head head, head tail, tail head and tail tail. ये आपका बनेगा सैंपल स्पेस। ओके, मतलब जो आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो उसके सभी संभावित रिजल्ट्स, सभी संभावित परिणाम, कितने परिणाम क्या होंगे, सारे परिणाम क्या होंगे, तो ये हो सकते हैं। Okay, so number of N S equals to कितना हो गया, फोर। एन एस कितना हो गया, फोर। तो प्रोबेबिलिटी किसी घटना के होने की probability P A equal to N A upon कितना, N S, N A upon N S. उस घटना के फेवर में जितने पॉइंट हैं उनको लिखो, उनके नंबर्स को लिखो, अपॉन टोटल आउटकम्स जितने जो टोटल पॉइंट बने हैं उनको लिखो। Okay, number of cases in the favour of event upon total number of cases, ये कहलाती है प्रोबेबिलिटी। क्लियर है?
हाँ।
अब देखिए ए, अगर आप सेट के हिसाब से देखें, अब सेट के हिसाब से देखिए, ये आपके पास कोई सेट है, तो अगर ये चीज आपके पास है ए, इस जगह में है ए, मतलब ए का होना, तो ये जो बाहर की जगह है जिसको मैं अलग कलर के पेन से मार्क कर देता हूं तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। यस, ये देखिए, so this colour, okay, so this is called what, A का ना होना, this is called A bar, this is called A bar. Okay, so A bar, A bar कह लो, ऐसी को ए डैश कह लो, दोनों ही एक चीज है, A bar A dash.
हम्म।
Okay, so आप देखिए ये क्या है, ये है यूनिवर्सल सेट। क्या बोलते हैं इसको?
सैंपल स्पेस बोले।
ये सैंपल स्पेस है। ये क्या है? सैंपल स्पेस। और आप जानते हैं कि प्रोबेबिलिटी ऑफ सैंपल स्पेस कितनी होती है? वन, क्योंकि सैंपल स्पेस में तो सारे सारे एलिमेंट आ गए ना।
हाँ।
सैंपल स्पेस में कितने आ गए?
सारे।
सारे के सारे एलिमेंट आ गए। तो सैंपल स्पेस बिल्कुल एग्जैक्टली।
N S upon N S.
अगर आप बोलेंगे कि प्रोबेबिलिटी ऑफ पी एस कितनी होगी, लियो भाई साहब, तो ऊपर भी एन एस और नीचे भी एन एस, तो N S upon N S कितना हो गया? वन। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ सैंपल स्पेस कितनी होती है? वन होती है। तो आप देखिए कि यहां पर सैंपल स्पेस के अंदर दो चीजें हैं, एक है ए और एक कितना A, A dash. So you can write here probability of S equal to one, so you can write P A plus P A dash कह लो इक्वल टू कितना? वन। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? So P A plus P A dash equals to one. So more better आप लिख सकते हैं P A plus P A dash equal to one, और अच्छा क्या लिख सकते हैं? पी ए, बेटा इसी को लिखते हैं पी नॉट ए, ए का ना होना, जिसको मैं प्यार से बोलता हूं अनहोनी, इक्वल्स टू कितना? वन। होनी प्लस अनहोनी, ए से बचा हुआ उसी को नॉट ए कहते हैं।
ए से जो बचा हुआ है वो ना।
ओके, ए से बचा हुआ उसको क्या बोलते हैं? नॉट ए। इसी को बोलते हैं P A plus P A का डैश तो बोल दिया है, ए का कॉम्प्लीमेंट भी बोलते हैं, इक्वल टू कितना? ए। बट आपको ए बार दिखाई देगा। ओके, ए कॉम्प्लीमेंट कहीं मिल जाए तो अच्छी बात है, समझ लेना। तो ए डैश बोलो या ए कॉम्प्लीमेंट बोलो या नॉट ए बोलो, तीनों क्या है?
सेम।
सेम चीज है। ओके, तो P A plus P A complement equal to one था, सॉरी क्या था यहाँ पे?
हम्म। हम्म। वन।
वन। तो मतलब लॉजिकली क्या देखा हमने कि होना और ना होना की प्रोबेबिलिटी कितनी आई?
हाँ।
वन।
वन।
तो पी ना होना Not A equal to one minus P A मतलब किसी चीज़ के ना होने की probability equal to one minus उसके होने की प्रोबेबिलिटी। बोलिए ऐसा नो, समझ में आ गया ना? तो किसी चीज़ के ना होने की probability equal to one minus होने की प्रोबेबिलिटी। एनी प्रॉब्लम? कोई दिक्कत? ठीक है ना? तो किसी चीज़ के ना होने की probability equal to one minus उस चीज़ के होने की प्रोबेबिलिटी, ये प्रोबेबिलिटी की बेसिक अप्रोच है। ओके, तो क्या क्या सीखा अभी तक हमने? अभी तक हमने सीखा कि P A plus P A bar equals to कितना? वन। अब देखिए कुछ बेसिक थ्योरम है जो प्रोबेबिलिटी में काम करती हैं और वो आती कहाँ है? वो सेट के रूल से आती हैं। किससे आती हैं वो? वो सेट के रूल से आया करती हैं। सेट के रूल से, तो उन रूल्स को हम देखते हैं कि वो रूल्स क्या क्या हैं सेट के। ओके, देखिए, ठीक है ना। सो सेट के रूल्स क्या क्या है, पहले सेट के रूल्स को समझेंगे, उसके बाद वो चीज़ें हमको समझ में आना शुरू हो जाएँगी। सेट के रूल्स देखिए, दो प्रकार के सेट होते हैं, एक होते हैं डिसजॉइंट सेट, एक होता है ज्वाइंट सेट। ओके, तो ये मेरे पास जो सेट दिख रहा है ये डिसजॉइंट सेट है, क्योंकि इसमें कुछ भी कनेक्टेड नहीं है, ए और बी क्या है, डिसजॉइंट सेट। तो अब मैं बोलूंगा A union B equal to कितना हो जाएगा, sorry, number of element in A union B equal to number of element in A plus number of element in B, क्योंकि जो भी है ए में है और बी में है। यहाँ पे ए और बी का कॉमन कुछ भी नहीं है, तो ए इंटरसेक्शन बी कितना है यहाँ पे, फाइव। फाइव मतलब एम्प्टी सेट, फाइव मतलब एम्प्टी सेट, और number of element in A intersection B कितना होगा, जीरो, क्योंकि एन फाइव, फाइव एलिमेंट के अंदर कितने एलिमेंट होते हैं, जीरो। तो फर्क महसूस करिएगा, ये सेट है बट ये नंबर है, और अभी हम किस पे खेल रहे हैं, नंबर पे। किस पे खेल रहे हैं, नंबर पे, नंबर ऑफ एलिमेंट पे देख रहे हैं। तो number of element in A union B equal to N A plus N B. और अब आपको पता है कि किसी घटना की प्रोबेबिलिटी पी ए कितनी होती है, एन ए अपॉन कितना, N S, N A upon N S. तो ये देखिए, ये मेरे पास सैंपल स्पेस है, सेट, बोलिए जी यहाँ इसके अंदर भी तो कुछ एलिमेंट होंगे ना, हाँ या ना, उन सबको जोड़ करके क्या बनेगा, एन एस। क्या बनेगा, एन एस। तो यदि मैं कहूँ P A union B equal to, ध्यान से देखिए, ये अपने पास में P A union B equal to हो जाएगा N A union B upon में क्या आ जाएगा, एन एस। यही तो आएगा ना, क्योंकि किसी चीज़ की प्रोबेबिलिटी इज इक्वल टू उसका set upon total number of elements, yes और no. So N A union B की वैल्यू क्या है, N A plus N B है कि नहीं है, और एन एस इसके नीचे भी चला जाएगा और एन एस इसके नीचे भी चला जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा, P A plus P B. तो इस केसेस में P A union B equal to कितना होगा, P A plus P B, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि ए इंटरसेक्शन बी कितना हो गया था, फाइव, कितना हो गया था, फाइव, और उसके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट क्या हो गए थे, जीरो। तो ऐसी इवेंट को जिसमें कोई कॉमन पार्ट ना हो उसको हम बोलते हैं, यहाँ पे ए और बी क्या कहलाएंगी, इनको हम बोलते हैं म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट। क्या कहते हैं, Mutually exclusive event. So guys these events are called mutually exclusive event. Okay, इनको हम म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट बोलते हैं जिनमें कुछ कॉमन ना हो। हिंदी में इनको बोलते हैं परस्पर अपवर्जी घटनाएँ। ओके, जिनमें कुछ कॉमन ना हो, जैसे दिन और रात। अगर दिन होगा तो रात नहीं होगी और रात होगी तो दिन नहीं होगा। दोनों कॉमन कुछ भी नहीं है, दोनों में कॉमन कुछ भी नहीं। या हेड एंड टेल, या head and tail, more better head and tail, नहीं तो आप कहोगे कि दिन और रात का कॉमन शाम होता है, उसमें आप कंफ्यूज हो सकते हो।
ए और बी ना क्या?
हेड एंड टेल की बात करो, लड़का एंड लड़की, यस और नो, बॉय एंड गर्ल, या तो बॉय बॉय ही होगा या तो गर्ल गर्ल ही होगी, यस और नो।
हाँ। हम्म।
सो ऐसी घटनाएँ जिसमें केवल एक ही पार्ट हो, दूसरा पार्ट शामिल ना हो, उनको हम क्या बोलते हैं? म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट।
इवेंट
आई बात समझ में? So P A plus P B. अब दूसरा फार्मूला देख लो भाई साहब, दूसरा फार्मूला क्या है वो भी देख लेते हैं। ओके, तो दूसरा फार्मूला देखेंगे, दूसरा फार्मूला क्या बनता है इसको देखिए। अगर आपके पास दो सेट शेयर कर रहे हो, दो सेट क्या है, इवेंट है, एक इवेंट ए है, इवेंट बी है, और उसका कुछ कॉमन पार्ट है, यस और नो। तो आपको निकालना है A union B, A union B, probability of A union B आपको निकालना है। Okay, so probability of A union B हर कोई जानता है क्या होगा, N A union B upon N S, यही तो निकलता है, number of favourable element upon total number of element, N for number favourable element. अब हम जानते हैं कि जॉइंट सेट के लिए फेवरेबल नंबर ऑफ एलिमेंट होता है N A plus N B minus का N A intersection B, agree? N A plus N B minus का N A intersection B whole divided by how much, N S. So I, I can इसको सेपरेट, मैं इसको कर देता हूँ, तो N A upon N S plus N B by N S minus N A intersection B upon N S. So I can write this as P A plus P B minus P A intersection B, yes और no? So P A union B equals to P A plus P B minus P A intersection B, ये आ गया ए यूनियन बी का। ओके, अब यहाँ पे देखिए ए और बी का कुछ पार्ट कॉमन है, तो ऐसी इवेंट जो होती है इनको आप म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं कह सकते हो, ये इवेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है।
नहीं।
आई बात समझ में ना? अब आइए कुछ रूल्स पढ़ते हैं सेट थ्योरी के, जिससे हमारे नए नए रूल्स निकल के आते हैं जो आप भूल जाते हैं। ओके, वो लॉ होता है that is called De Morgan's law. कौन सा लॉ?
डी मॉर्गन्स।
हाँ, डिमॉर्गन्स लॉ। देखिए डिमॉर्गन्स लॉ क्या कहता है? डिमॉर्गन्स लॉ कहता है कि ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट not, A union B का नॉट, ओके, इसको अच्छे से समझिए, equal to A not intersection B not.
Hmm.
Okay, A union B का नॉट, यानी इसी को बोलते हैं ए और बी। यूनियन का मतलब होता है और, यूनियन का मतलब होता है और, और इंटरसेक्शन का मतलब होता है एंड। इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है? एंड। समझ में आ गया? तो ए यूनियन बी मतलब ए या बी में से किसी का कुछ ना होना, मतलब ए का ना होना और बी का ना होना। समझ में आ गया? ये याद रखिए। सो इसमें फॉर्मूला कैसे बनता है? Number of element in A union B का ना होना not is equal to number of element in A bar intersection number of element in B bar. समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर हो गया? So N A union B का bar equal to A bar intersection B bar. अब इसमें प्रोबेबिलिटी में आ जाइए। So probability A union B का bar, okay, equals to probability A bar intersection B bar. Clear हुआ? Probability A bar intersection B bar. तो ये थ्योरम आप याद रखिए कि ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट कह लो, बार कह लो, नॉट कह लो, इक्वल टू ए नॉट. तो इसको क्या कह सकता हूं मैं? इसको नॉट भी बोल सकता हूं कि not of A union B equal to A not intersection B not. तो इतना ज़्यादा आपको दिमाग को स्ट्रेस देने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधे ये याद रखिए कि ए यूनियन बी का ना होना इक्वल टू ए का ना होना इंटरसेक्शन बी का ना होना, क्योंकि देखो सीधे सीधे जो है ये जो नॉट है ये खुल रहा है ए के ऊपर और बी के ऊपर। समझ में आया? दूसरी थ्योरम देखिए, P sorry A intersection B का कॉम्प्लीमेंट, ए इंटरसेक्शन बी का complement, okay, A intersection B का कॉम्प्लीमेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा? देखिए ए के ऊपर कॉम्प्लीमेंट आएगा, इसका क्या हो जाएगा? यूनियन, और बी के ऊपर कॉम्प्लीमेंट आएगा। आ गया समझ में आपको? तो बस ये थ्योरम है, इस पर आपको प्रोबेबिलिटी लेकर के चलनी है, ओके। इस तरीके से आपको ये इसमें प्रोबेबिलिटी आपको लेकर के चलनी है। कुछ और रिजल्ट छोटे-छोटे देख लीजिए जो आप, आपको बहुत ज़रूरी है याद करने के लिए। वो ये है कि जैसे आपको कह दिया कि, अ, प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी का बार, अभी अभी मैंने बताया किसी का ना होना इक्वल टू वन माइनस किसी का होना। बताइए सीखा आपने कि नहीं हो? नहीं सीखा। इस चीज का ना होना मतलब वन माइनस इस चीज का होना। आई बात समझ में ना? तो यही रिजल्ट है आपके पास में जो बहुत ज़्यादा कॉमनली यूज होंगे। ये क्लास टेंथ एलेवेंथ तक के रिजल्ट हैं जो आपके पास यूज होंगे। देन इसके बाद क्लास ट्वेल्थ का जो रिजल्ट होता है वो अपन ने पढ़ा क्या है? वो अपन ने पढ़ा है P A bar oblique B, P A bar oblique B equal to one minus P A oblique B, okay. P A का ना होना conditional probability A bar upon B, B के ऊपर ए का होना ना होने के chances equal to one minus B के ऊपर ए के होने की प्रोबेबिलिटी, ओके। चांसेस ना बोले, प्रोबेबिलिटी बोले तो ज़्यादा बेहतर है। एक बार फिर से बोल देता हूँ, बी के ऊपर ए के ना होने की probability equal to one minus B के ऊपर ए के होने की प्रोबेबिलिटी। तो ये प्रोबेबिलिटी के सारे केसेस यहाँ पर अपन ने डिस्कस कर लिए हैं, ओके।